तुम्हारी सबसे पहली प्रॉब्लम है यहाँ पर, on the basis of the E naught values identify which among the following is strongest oxidising agent. इनमें से कौन सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। अब देखिए, मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किए थे सभी फार्मूले, उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होगा जिसकी खुद की रिडक्शन मतलब इजीली हो जाए। रिडक्शन इजीली होना हमें बताता है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, जिसका जितना हाई होगा उतना इजीली वो खुद को रिड्यूस कर लेगा, उतना ही वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रहेगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग चेक करें तो सबसे ज़्यादा वैल्यू ई नोड की है हमारे पास M N O four ions की, जो कि पाँच इलेक्ट्रॉन गेन कर कर अपनी रिडक्शन करवाते हैं। So therefore this is our answer. So हम लोग क्या लिखेंगे कि M N four, M N O four negative ion is the strongest oxidising agent among these, ठीक है। बिकॉज यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप लोग सोल्व करते हैं तो एम एन अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन से चेंज हो जाता है एम एन टू पॉजिटिव में पाँच इलेक्ट्रॉन गेन कर कर, और, और उसकी ई नोड वैल्यू सबसे ज्यादा है, इसलिए ये स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्लियर है? बस इतना ही आप लोगों ने बताना था, ठीक है। अगर इससे ऑपोजिट पूछ लेता कि कौन सबसे स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है तो हम आंसर इस साइड से बताते, और जिसकी सबसे लो वैल्यू होती हम उसका आंसर बताते, ठीक है भाई। क्लियर है? सिंपल है। बाकी आप लोगों को समझ आनी चाहिए, अगर समझ आ जाती है अच्छे से तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, ये एक इक्वेशन हमें यहाँ पर दी गई है। <clears throat> What will be spontaneous reaction when the following half fractions are combined? एक ये हाफ फ्रैक्शन है और ये एक और एक ये हाफ फ्रैक्शन है। हमें इन दोनों को ज्वाइन करवाकर ये देखना है कि ओवरऑल रिएक्शन क्या बनती है। अब देखिए, आपको मोस्टली रिएक्शंस रिडक्शन की फॉर्म में बताई जाती हैं, पर मैंने आपको बताया था जिसकी वैल्यू ज़्यादा रहेगी उसकी होगी रिडक्शन, जिसकी लो वैल्यू उसकी ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हायर है, ठीक है, एम एन वाले की, तो इस रिएक्शन को ऐसे ही रखेंगे, ये तो रिडक्शन शो कर रहा है, बट एफ ई के केस में लो वैल्यू है तो इसको हमें ऑपोजिट करना होगा, ठीक है। तो इसके लिए अब हम लोग यहाँ पर इक्वेशंस को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारी इक्वेशन है इसको हमने रिवर्स कर लेना है, इसको एज ए ऑक्सीडेशन रिप्रेजेंट करें। एफ ई टू पॉजिटिव से बन रहा है F E three positive plus one electron, ठीक है। अब देखिए दूसरी रिएक्शन में पाँच इलेक्ट्रॉन है, तो हमें यहाँ पर भी पाँच इलेक्ट्रॉन बनाने होंगे। तो यहाँ पर पाँच इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए हमें यहाँ पर अब क्या करना होगा, हमें यहाँ पर इस इक्वेशन को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना होगा। इसको हम लोग फाइव के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे तो ये बन जाएगी दिस वन।
ठीक है, तो ये बन गई हमारे पास। और दूसरी इक्वेशन हम यहाँ से इसके साथ ही उतार लेते हैं। तो ये थी हमारी जो दूसरी इक्वेशन थी, ठीक है, तो ये बन जाएगी। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि ई नोड वैल्यू में अगर आप लोग इक्वेशंस को किसी भी कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ई नोड वैल्यूज हमारी सेम रहने वाली, उनमें कोई चेंज नहीं आने वाला। तो इसकी ई नोड वैल्यू हमें बताई गई है 77 और इसकी ई नोड वैल्यू हमें बताई गई है 1.49 वोल्ट, ठीक है। तो ये इनके रिडक्शन पोटेंशियल्स हैं, ये हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं। इनको ऐड करें तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रही है और यहाँ पर रिडक्शन हो रही है, ठीक है। इनको हम लोगों ने यहाँ पर ऐड कर देना है तो क्या आएगा, M N O four one negative plus eight H positive, और ये फाइव इलेक्ट्रॉन के साथ फाइव इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे sold out, plus five F E two positive, और दूसरी साइड पर हमारे बन गए plus five F E three positive, M N two positive and plus four H two, ठीक है। और अब जो हमारा ई नोड सेल होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, E node of the cathode minus E node of the anode, ठीक है। अब देखिए हमारा यहाँ पर कैथोड एक्ट करेगा जिसकी वैल्यू हायर है, यानी कि जिसकी हुई है रिडक्शन। सो कैथोड हो गया हमारा एम एन वाला, तो ये बन गई वैल्यू 1.49 माइनस एनोड बन गया 0.77। इसको अब आप लोगों ने सोल्व कर कर आंसर लिख देना है, सिंपल है अभी। तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी आपको एग्जाम में आ जाती हैं, ठीक है। आप लोगों को एक रिएक्शंस ऐसे बताई हो सकती हैं और उनको ज्वाइन कर कर आप लोगों ने बनाना है कंप्लीट सेल, ओके अभी, ठीक है। तो आगे चलते हैं, थर्ड प्रॉब्लम करते हैं। Represent the cell and find the standard reduction potential, यानी कि स्टैंडर्ड हमें सोल्व करना है सेल पोटेंशियल, और सबसे पहले इसको रिप्रेजेंट करना है। अब देखिए रिप्रेजेंटेशन मैंने आपको बताई थी, तो क्या होगा, सबसे पहले हम लोग ये चेक करते हैं कौन ऑक्सीडाइज हुआ है और कौन रिड्यूस हुआ है, ठीक है। अब देखिए सी आर से फॉर्म हो रहा है सी आर थ्री पॉजिटिव, यानी कि इसकी ऑक्सीडेशन हुई है। तो हम लोग सबसे पहले शो करते हैं ऑक्सीडेशन हाफ, ठीक है। सी आर सॉलिड से बने हैं C R three positive, aqueous form में ही होंगे आयंस, बीच में लगेगा साल्ट ब्रिज, और दूसरी साइड पर है सी डी टू पॉजिटिव से फॉर्म हुआ है सी डी, ठीक है। अब जो यहाँ पर ये सी डी है, सी डी क्या होता है, अभी कौन सा एलिमेंट होता है ये आप लोगों ने मुझे बताना है, ठीक है। सिर्फ मैं यही चेक कर रहा हूँ कि आप लोगों का ध्यान है या फिर नहीं है वीडियो की तरफ। तो नीचे कमेंट में अभी बताइए कि ये जो एलिमेंट्स हैं इनके कंप्लीट नेम्स क्या हैं, इतना तो आप लोग बता ही सकते हैं अभी, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। तो ये होगी हमारी सेल रिप्रेजेंटेशन। इस साइड पर ऑक्सीडेशन हुई है, सी आर से बना है सी आर थ्री पॉजिटिव और सी डी टू पॉजिटिव से फॉर्म हुआ है सी डी, ये हुई है हमारी रिडक्शन, ठीक है। अब देखिए सेल रिप्रेजेंटेशन में आप लोगों ने कोफिशिएंट यूज बिल्कुल नहीं करने, नॉर्मल हमने सिर्फ जो एटम और आयन, एट, जो आयन और एटम वो शो कर देने हैं, ठीक है।
बस इतनी ही सेल रिप्रेजेंटेशन होती है। अब ई नोड हमें निकालना है सेल पोटेंशियल, तो क्या फार्मूला था अभी, E node of the cathode. अब देखिए कैथोड साइड ये वाली है, तो ये बनेगा C D two positive and C D minus E node of the anode, anode side ये है, तो इसको भी आप लोगों ने रिडक्शन पोटेंशियल ही यूज करना है। तो इसकी वैल्यू क्या बनेगी भी माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो और इसकी वैल्यू क्या बनेगी माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर। अब ये आपका क्या बन जाएगा minus zero point four minus minus plus zero point seven four, तो ये आपका क्या बन जाएगा अभी point zero point three four volt positive, ठीक है। तो ऐसे आप लोग इस प्रॉब्लम, मतलब ये छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हैं, इंट्रोडक्टरी होती हैं, तो कि आपका जो ये कॉन्सेप्ट अच्छा हो जाए, और अगर एग्जाम में भी आए, ऐसी आती हैं प्रॉब्लम, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चंस में, तो आपको कोई भी डिफिकल्टी ना हो। सो, अब ये हमारा हो चुके हैं कुछ बेसिक सी प्रॉब्लम्स। अब हम शुरू करते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन की कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो हमारी सबसे पहली यहाँ पर प्रॉब्लम है calculate the reduction potential, calculate the reduction potential of the following electrode. हमें हाफ इलेक्ट्रोड यहाँ पर बताई गई है, प्लेटिनम है और साथ में क्लोरीन गैस है, उसका दिया गया है प्रेशर 2.5 एटमॉस्फेरिक, उसके साथ है सोल्यूशन ऑफ एच सी एल यानी कि क्लोराइड आयंस, सी एल आयंस, उसकी है कंसंट्रेशन 0.01 मोलर, ठीक है। अब देखिए, और यहाँ पर हमें E naught value for the chlorine to chloride ion बताई गई है, और लॉग 4 की वैल्यू भी मोस्टली स्टेटमेंट में आपको लॉग की जो वैल्यूज यूज होनी होती हैं वो आपको दी होती हैं। अगर ना दी होंगी तो आपको लॉग टेबल प्रोवाइड किया जाएगा, वहाँ से आप लोगों ने खुद वैल्यूज को रीड आउट कर कर यूज करना है, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। इसलिए लॉग और एंटी लॉग कैसे सोल्विंग करनी है मैंने उन पर सेपरेट वीडियोस बनाई हुई हैं, वो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगी। अदरवाइज कोई भी वीडियो चाहिए तो आप लोग सिंपली यूट्यूब पर हमारे चैनल का नाम साथ में ऐड कर देना तो आपको आ जाएगी ऊपर, वहाँ से आप लोग उसे सुन सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए इस, अ, हाफ सेल में क्या रिएक्शन होगी, सी एल टू से चेंज होगा क्लोराइड आयन, ठीक है, रिडक्शन शो करनी है। तो सी एल टू एक सी एल एटम एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो दो सी एल एटम दो इलेक्ट्रॉन गेन कर कर क्लोराइड आयंस बना लेंगे। इस पर हमने अप्लाई की है नर्न्स्ट इक्वेशन, यहाँ पर हमने अप्लाई की है बाय the नर्न्स्ट इक्वेशन, ठीक है, जो मैंने फार्मूला आपको बताया था नर्न्स्ट इक्वेशन का। So electrode potential for the C L, इस पर यहाँ पर आप ऐसे भी शो कर सकते हैं कि C L two C L ions के लिए है ये, ठीक है, ना भी शो करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ई नोड यानी कि standard value minus zero point zero five nine one by two, दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, उसका टू, लॉग में इस साइड के आयंस के आगे लगा है टू, इसका हमने स्क्वायर कर दिया, इस साइड पर गैस है, गैस का प्रेशर लगा दिया, ओके अभी, ठीक है। तो आगे क्या होगा अब, सोल्विंग करनी है हमें। ई नोट की वैल्यू दी गई है 1.36, वो हमने यूज कर ली, ये वैल्यू ऐसे ही है। सी एल आयंस का अमाउंट है 0.01 मोलर, वो हमने यहाँ पर यूज किया। प्रेशर है 2.5, वो भी यूज कर लिया। अब इसको ऐसे ही रखेंगे, हम इस वैल्यू को सोल्व करना है, ठीक है। अब इसको देखिए हमने क्या लिखा है, 2.5 की जीरो हटाई वो चलेगी ऊपर, और 0.01 मतलब क्या होता है ten raise to power minus two, उसका स्क्वायर किया वो बन गई ten raise to power minus five, ठीक है। अब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा जीरो के साथ हमने कर ली मल्टीप्लाई और एक करेंगे डिवाइड, यहाँ पर बन गया hundred by twenty five that is four, और ये वाली जो जीरो है ये हमने इसके साथ ज्वाइन कर ली, ठीक है। तो ये हमारी बन गई ten raise to power minus five. अब देखिए लॉग में दो टर्म्स हों आपस में मल्टीप्लाई तो दोनों के लॉग अलग-अलग हो जाते हैं। इसका लॉग होगा टेन रेज टू पावर जो होती है वो आंसर आ जाता है, तो इसका आंसर आ गया माइनस फाइव। साथ में क्या आएगा प्लस लॉग फोर, लॉग फोर की वैल्यू हमें स्टेटमेंट में बताई थी, हमने वो यूज कर ली। अब इन दोनों को हमने करना है सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ पर आप लोगों को मैंने सोल्विंग भी सारी शो कर दी है ताकि आपको ये आइडिया हो जाए कि हमें कैलकुलेशन कैसे करनी है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का यही सवाल था कि सर हमें ये बताइए कि न्यूमेरिकल्स की सोल्विंग कैसे करें, कैलकुलेशन कैसे करें। तो ये आप लोगों ने सिंपली 5 में से 0.602 को किया सब्ट्रैक्ट, तो ये आंसर आ गया, ठीक है। जिसका जो टर्म होगी यहाँ पर बड़ी उसका साइन लगेगा, ओके। अब इसको हमने की है 2 के साथ डिवाइड, तो इसको 2 के साथ डिवाइड करने पर ये आंसर आ जाएगा, ये तो हो जाएगा ना काम, ठीक है। 2 के साथ हमने यहाँ पर कर ली डिवाइड, तो ये बन गया। अब देखिए अब हमें इन दोनों को करना है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाइकेशन में आप लोग राउंड ऑफ कर लें तो अच्छा रहेगा। अब 2 पॉइंट है 199, इसको हटाएँगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, इसको एक इंक्रीज करना पड़ेगा, तो ये बन गया हमारा 2.20। यहाँ पर इसको हटा दिया, ये तो ऐसे ही रहेगा 0.059, तो ये बच गया। तो हमने जीरो अभी सभी हटाकर पहले इसको सोल्व कर लेते हैं, ठीक है ना, मल्टीप्लाई करवा लेते हैं। टू टू को हमने की मल्टीप्लाई विद फाइव नाइन, तो ये की मल्टीप्लाई, तो ये आंसर आ गया। अब इसकी एक जीरो एक्स्ट्रा लगेगी ये वाली, ठीक है, वो जीरो यूज करें साथ में, वो यहाँ पर आ गई। और ओवर में आएँगी हमारी one two three four five zeros, वो हमने रख ली, तो इसको सोल्व करेंगे तो ये आंसर बन जाएगा 0.1298। इसको ऐड करेंगे तो आपका फाइनल आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो कैलकुलेशन भी आपने थोड़ा सा अपना दिमाग यूज करें, ठीक है, आप लोगों को आती होती है, बस थोड़ा सा आइडिया हो जाए तो आप लोग इजीली इसे सोल्व कर पाएँगे। ओके, अभी तो आगे देखते हैं। What is the pH of the HCl solution when hydrogen gas electrode shows a potential of this one? Hydrogen का इलेक्ट्रोड है, वो पोटेंशियल शो कर रहा है this one, हमें उसका पीएच निकालना है। अब देखिए ये पीएच का काम यहाँ पर क्या होगा तो वो आप लोगों ने अंडरस्टैंड करना है। मैंने आपको फार्मूला यहाँ पर सोल्व कर दिया, आप लोग इसे यूज कर सकते हैं एज it is, ठीक है। तो जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड होती है उसकी, उसकी रिडक्शन की रिएक्शन कुछ ऐसे होगी, H positive ions में एक इलेक्ट्रॉन ऐड होगा और H2 बनेगा। इसको बैलेंस करने के लिए इधर एक हाइड्रोजन है, हमने इसके आगे हाफ लगा लिया। अब इस पर हमने अप्लाई की Nernst equation, E value is equals to E naught minus zero point zero five nine, एक इलेक्ट्रॉन है तो आ गया वन लॉग, यहाँ पर है हाइड्रोजन गैस, उसका लगेगा प्रेशर, और उधर है इसके आगे था वन बाई टू, वो हो गई रेस टू पावर, उधर है ओनली एच पॉजिटिव, वो हमने ओवर में रख लिया, ठीक है। अब देखिए हमें क्या बताया गया है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर और standard electrode value for the hydrogen electrode is zero, तो इसकी जगह पर हमने लगा ली जीरो, ये वैल्यू हम ऐसे ही रखेंगे, ई नोट इसको ई लिख लिया, और स्टैंडर्ड प्रेशर है तो हमने प्रेशर यूज कर लिया वन, तो ये बच गया। अब H positive ion जब ऊपर आएगा, ठीक है, तो उसकी पावर हो जाएगी माइनस वन और वो पावर आगे आ गई माइनस। अब यही फार्मूला होता है हमारा पीएच का, ये टर्म हमने एज it is यहाँ पर यूज कर ली, जीरो को हटा दिया, तो ई की वैल्यू हमारे पास क्या बन चुकी है, इसकी जगह पर हमने पीएच पुट कर लिया, तो ये हमारे पास एक स्टैंडर्ड फार्मूला बन गया कि E is equals to zero, minus zero point zero five nine into P H. तो हमें जो ई की वैल्यू यहाँ पर बताई गई थी, this one from the statement, वो हमने यहाँ पर यूज कर ली। ये वैल्यू ओवर में आएगी तो इसको सोल्व करेंगे तो पीएच आ जाएगा हमारा दस। बिल्कुल इजी कैलकुलेशन थी और सिंपल सी आप लोगों को ये फार्मूला के बारे में पता होना चाहिए। कई बार आप लोगों को पीएच की वैल्यू दी होती है और आपको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फाइंड करना है, या फिर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया है पीएच फाइंड करना है, या फिर एच पॉजिटिव आयंस की, अ, कंसंट्रेशन फाइंड करनी है, तो आप लोग किसी भी तरह से इसे सोल्व आउट कर सकते हैं। क्लियर है अभी? चलो आगे चलते हैं। आगे है हमारे पास कुछ और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम। मैं आपको पूरी प्रॉब्लम सोल्व कर कर बताऊंगा ताकि आपको इजीली सोल्विंग यहाँ पर आ जाए। तो हमारी स्टेटमेंट है कि calculate the EMF of the cell at 298 Kelvin for aluminium to aluminium 3 positive, copper 2 positive to copper. हमें ये सभी वैल्यूज यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा काम है सेल रिएक्शन बनाना, ठीक है। सेल रिएक्शन इस, तो सेल रिएक्शन में मैंने आपको बताया था ये दोनों रहेंगे रिएक्टेंट, तो एल्यूमिनियम, ठीक है, प्लस हो रहा है कॉपर टू पॉजिटिव, और दूसरी तरफ एल्यूमिनियम का क्या हुआ, उसका बन गया एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव, ठीक है, और कॉपर टू पॉजिटिव का क्या बन गया, कॉपर। ओके, अभी अब बैलेंस करने का काम है। यहां पर है चार्ज थ्री पॉजिटिव, यहां पर है टू पॉजिटिव। टू और थ्री को बैलेंस करने के लिए इसको मल्टीप्लाई कराएं विद थ्री, इसको कराएं विद टू। अब यहां पर है थ्री कॉपर, यहां पर भी कर दें थ्री कॉपर, यहां पर टू एल्यूमिनियम, टू एल्यूमिनियम। तो अब टोटल कितने इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज हो रहा है? अब देखिए कॉपर टू पॉजिटिव से बन रहा है कॉपर जीरो, दो इलेक्ट्रॉन। टोटल कॉपर कितने हैं, तीन है, सो थ्री इंटू टू कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए। चाहे कॉपर से सोल्व कर लें चाहे एल्यूमिनियम से कर लें, दोनों साइड पर सेम आएंगे सिक्स सिक्स।
तो ये बन गई हमारी सेल रिएक्शन, ये हमारा मेन काम था। अब हमें निकालना है ई नोड सेल। तो कैथोड है हमारा कॉपर, ठीक है, और एनोड है हमारा एल्यूमिनियम, ठीक है। सो कॉपर की वैल्यू है 0.34 और एल्यूमिनियम की वैल्यू है माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स। इनको ऐड करेंगे सो ये बच गया प्लस बन जाएगा, तो ये बन जाएगा 2.00 वोल्ट। तो ये भी आपकी इजी वैल्यू हो गई, ठीक है, 2.00। तो अब हमें निकालना है E cell. E cell is equals to the E naught cell minus 0.059 over number of electrons, that is the 6, log concentration of the product side ion, that is the aluminium 3 positive का स्क्वायर, ठीक है, उसके आगे 2 है तो इस साइड पर है कॉपर 2 पॉजिटिव, उसका लगेगा क्यूब। ओके, अभी तो इन सभी की वैल्यूज पुट करते हैं, तो ये वैल्यू लगी 2 minus zero point zero five nine by six log aluminium 3 positive ions का अमाउंट है 0.15 का स्क्वायर और कॉपर 2 पॉजिटिव आयंस का है 0.025 का क्यूब। अब देखिए यहाँ पर हमें स्टेटमेंट में डायरेक्टली लॉग 0.025 और 0.15 इनके आंसर बताए गए हैं, तो हमें इनमें इनको आपस में नहीं सोल्व करना, हो सकते हैं बट आप लोगों ने अगर जो वैल्यूज दी हैं उनको यूज करने के बारे में सोचना है। तो हम ये सिर्फ इनकी पावर्स को हटाएंगे, ठीक है। तो 2 minus zero point zero five nine by six. तो अब देखिए लॉग में क्या रूल होता है, जो टर्म ऊपर है वो रहेगी पॉजिटिव में और उसकी पावर आ जाएगी आगे। तो ये आपका क्या बन गया 2 लॉग 0.15 और जो है डिवाइड में वो हो जाएगी माइनस, इसकी पावर आगे आएगी 3 लॉग 0.025। अब यहाँ पर लगाएं दोनों की वैल्यूज, तो ये आपका बन जाएगा 2 इंटू लॉग 0.15 की वैल्यू लगाएं minus 0.8239 minus 3 into log 0.025 की वैल्यू ये वाली लगाएंगे, ठीक है अभी। तो ये यहाँ पर आपकी जो मेन सोल्विंग है अब बस यही रह गई है, इसको सोल्व आउट कर कर इसके साथ हमने करना है मल्टीप्लाई। क्लियर है अभी? तो इन दोनों को करते हैं मल्टीप्लाई, तो ये आपका बन जाएगा minus one point six four seven eight, ये बन गया आपका माइनस माइनस प्लस, ये बनेगा 4.806। ओके, और बाहर की वैल्यू ऐसे ही रहेगी अभी। तो यहाँ से अब हमें सोल्व आउट इसको है कर लेना तो यहाँ से जब आप लोग इसे सोल्व आउट करेंगे इन दोनों को, तो ये आपका यहाँ पर ऐड कर कर, यानी कि इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर कर आपका आंसर बच जाएगा 3.1582। इतना क्लियर है अभी? अब इसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, इसको राउंड ऑफ कर लेना है, ठीक है, क्योंकि इतना बड़ा आंसर, इतनी बड़ी कैलकुलेशन एग्जाम में सोल्व कर पाना काफ़ी डिफिकल्ट रहता है। तो अच्छा है कि आप लोग इसे कर लेंगे राउंड ऑफ, तो आपके लिए इजी हो जाएगा। राउंड ऑफ के लिए आप लोगों ने क्या करना है, आप लोग चाहें तो दो डिजिट रख सकते हैं, चाहे तो आप लोग तीन डिजिट रख सकते हैं पॉइंट के आगे, वो आप पर डिपेंड करता है आप जितनी मतलब सोल्विंग यहाँ पर करना चाहते हैं, ठीक है। अब इस, अब इसकी कैलकुलेशन आगे मैं आपको मैंने बता दी है। यहाँ पर आप लोग दो या फिर तीन डिजिट रखकर, ठीक है, उसको करेंगे बाद में डिवाइड बाय सिक्स, सिक्स के साथ डिवाइड कर कर जो पॉइंट्स में आंसर आएगा उसको फाइव नाइन से मल्टीप्लाई करवाकर उसको टू में से आप लोगों ने कर देना है सब्ट्रैक्ट। क्लियर है? अब ये काम आप लोग खुद प्लीज सोल्व कर कर दिखाएँ, तो आंसर बताएँ कमेंट बॉक्स में, ताकि बाकी के बच्चों की भी हेल्प हो सके कि इसका क्या आंसर बन रहा है, ये आप लोगों ने खुद बताना है। ओके, अभी तो ऐसे ही एक और इंटरेस्टिंग सी प्रॉब्लम है हमारे पास, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी है ये भी। इसमें है कि the EMF of the following cell at 298 kelvin is 0.1745। इस बार हमें ईएमएफ सेल का दिया गया है, ये वाला सेल है, H positive ions की कंसंट्रेशन X बताई गई है, E नोड वैल्यू जो है यहाँ पर एनोड साइड की बताई गई है। हमें फाइंड करनी है कैलकुलेट दी हाइड्रोजन आयंस की कंसंट्रेशन, यानी कि X हमें सोल्व आउट करनी है। ओके, अभी तो सबसे पहला काम सेल रिएक्शन बनाते हैं। तो Fe plus होंगे यहाँ पर H positive, ये बनाएँगे Fe2 positive and hydrogen, तो हाइड्रोजन 2 है यहाँ पर 2 कर लें, रिएक्शन हो गई बैलेंस। अब देखिए कितने इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज है, Fe 0 से 2 पॉजिटिव बना तो ये हो गए 2 electron. Okay, so now apply the Nernst equation, E cell is equals to the E naught cell minus 0.059 by दो इलेक्ट्रॉन है 2 लॉग। अब देखिए हाइड्रोजन गैस का आएगा प्रेशर और Fe2 positive ion की आएगी कंसंट्रेशन, ठीक है, ये दो चीजें हैं इस साइड पर, और डिवाइड में ओनली H positive ions की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। अब ई सेल वैल्यू हमें यहाँ पर दी गई है, ई सेल वैल्यू है 0.1745।
फाइव। अब ई नोट सेल क्या होगी भी? ई नोट सेल मैंने आपको सोल्व नहीं कर कर दी, हम यहाँ पर सोल्व कर देते हैं, बिल्कुल सिंपल सा काम है। रिडक्शन क्या हो रही है अभी? रिडक्शन हो रही है यहाँ पर एच पॉजिटिव की, और इसकी स्टैंडर्ड जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो, और माइनस यहाँ पर एनोड साइड है आयरन, उसकी वैल्यू ये बताई गई है, माइनस करेंगे माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर फोर, ये हो जाएगा पॉजिटिव, तो ये बच गया आपका पॉजिटिव zero point four four. Okay अभी तो बाकी सभी अब हम यहाँ पर वैल्यूज लगाते हैं। F E two positive ions की है कंसंट्रेशन 0.1, हाइड्रोजन का प्रेशर है 1 बार, और नीचे इसकी वैल्यू है एक्स का स्क्वायर। ठीक है भी, अब हमें यही जो मेन वैल्यू है इसे ही सोल्व आउट करना है। ठीक है, तो इसको पहले इस तरफ जाएँगे और इसको हम लोग करवाएँगे सब्ट्रैक्ट। ठीक है, तो 0.1745 माइनस 0.44 ये आप लोग सोल्व करेंगे तो ये आपका बच जाएगा माइनस टू सिक्स फाइव फाइव, क्योंकि ये वैल्यू होगी ज़्यादा। ठीक है ना, तो दूसरी साइड पर है minus zero point five nine by two, तो यहाँ पर आप लोग फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं लॉग एम बाई एन का, तो log zero point one minus log x का स्क्वायर। ओके, अभी अब लॉग 0.1 की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये होती है ten raise to power minus one, तो ये आपका बच जाएगा ओनली माइनस वन, तो यहाँ पर टू आगे आ जाएगा, लॉग एक्स बन जाएगा। ओके, तो इसको अभी हम ऐसे ही रखते हैं। तो एक और काम कर सकते हैं, अब यहाँ पर तो कुछ आगे है नहीं, ये वैल्यू इस तरफ आ जाएगी। ठीक है, तो ये आपकी बच जाएगी minus two six five five into two divided by minus zero point five nine is equals to minus one minus two log x. तो ये दोनों हो जाएँगे सोल आउट। ओके, अभी और अब आप लोगों ने इसको करवा देना है टू के साथ मल्टीप्लाई, तो ये आपका बन जाएगा minus zero point five three one zero बनेगा, हमने बस यही लिख लिया, और नीचे ये वैल्यू है, और ये जो है ये इस तरफ आकर हो जाएगा ऐड, तो उस तरफ बच गया माइनस टू लॉग एक्स। ठीक है, अभी इतना ओके है, क्लियर है। तो अब ये ना काफ़ी ज़्यादा इजी सोल्विंग हो गई, ये आपका ना मतलब डायरेक्ट ही सोल्व हो जाएगा, क्योंकि पॉइंट के आगे है one two three one two three, zeros के साथ तो जीरो कैंसिल हो गई, और ये आ जाएगा यहाँ पर on the table of the directly nine, तो नाइन प्लस वन आपका बन गया आंसर यहाँ पर टेन। तो इसको करेंगे जाकर डिवाइड, तो ये आपका बच जाएगा log x is equals to the minus five. तो एक्स क्या आएगी, इसका एंटीलॉग कर देंगे, तो एंटीलॉग कर कर ये क्या बन गया ten raise to power minus five. ठीक है अभी, तो ऐसे बिल्कुल इजी कैलकुलेशन से भी आपकी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। क्लियर है अभी? तो ten raise to power minus five आ गई आपकी एच पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन, और इसकी यूनिट्स क्या रहेंगी, मोल पर लीटर। वो भी आप लोग साथ में आगे थोड़ा सा शो कर देना आंसर को। ठीक है, कुछ और प्रॉब्लम्स है आपके लिए, तो हर टाइप की प्रॉब्लम आपकी होनी चाहिए, है ना भी। तो अगली जो प्रॉब्लम है अभी वो है हमारी calculate the maximum work and log of Kc for the given reaction. Reaction आपको इस बार दी गई है तो सेल रिप्रेजेंटेशन बनाने को अगर पूछेंगे तो बनाएँगे, अदरवाइज हमें कोई जरूरत है नहीं, बट सेल रिएक्शन की हमें हमेशा जरूरत होती है। चेक कर लें कि बैलेंस है कि नहीं, टू पॉजिटिव, टू पॉजिटिव, दो ए जी हैं, दो ए जी हैं, बैलेंस है रिएक्शन। कितने इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज हुए हैं, एन आई चेंज हुआ है जीरो से टू पॉजिटिव, तो एन आ गया हमारा टू, ठीक है। हमें सोल्व करना है मैक्सिमम वर्क यानी कि change in the Gibbs energy, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले हम निकालेंगे standard cell potential E naught cell. E naught cell is equals to the E naught value of the cathode minus E naught value of the anode. तो कैथोड है हमारा यहाँ पर ए जी पॉजिटिव, उसकी वैल्यू है जीरो पॉइंट एट जीरो, और हमारा यहाँ पर एनोड है that is the N आई वाला, दोनों की वैल्यू लगाएँगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी, सिंपल है, ठीक है। मैक्सिमम वर्क क्या फार्मूला था अभी, चेंज इन गिब्स एनर्जी का, that is the delta G naught is equals to the minus N F E naught cell. सभी वैल्यूज यहाँ पर आप लोगों ने यूज कर लेनी। एफ की वैल्यू होती है nine six five double zero coulomb per mole, आपको स्टेटमेंट में बताई हो सकती है, अदरवाइज आपको याद रखनी है। तो इन सभी को आप लोगों ने करना है मल्टीप्लाई। ये तो बिल्कुल ईजी है, ये वाली, ये वाला पॉइंट हटाएँ और ये जीरोस इसके साथ ही सोल्व कर देना, तो बाकी की मल्टीप्लाई कर कर आपको आंसर मिल जाएगा। और बाद में उसने हमसे पूछा है लॉग ऑफ द केसी, यानी कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू विद लॉग, तो वो हमारे पास क्या बन जाएगी, उसका फार्मूला अप्लाई कर देते हैं। That is E naught cell is equals to the zero point zero five nine over N into log K C. तो ये टू इस तरफ ऊपर चला गया, ये आ जाएगी इस तरफ डिवाइड में, तो ये हमने वैल्यूज लगाई और आंसर निकाल दिया, ठीक है। ये भी बिल्कुल इजी कैलकुलेशन है। ऐसी एक और प्रॉब्लम है जिसमें आपको लॉग, अ, जिसमें आपको चेंज इन गिब्स एनर्जी पूछ सकते हैं। थोड़ी सी इक्वेशन मैं आप लोगों को समझा देता हूं, बाकी आपका खुद का सोल्विंग का काम है। Zinc plus A G two O and H two O that forming zinc two positive, A G and O H ions. अब देखिए जिंक से बना है जिंक टू पॉजिटिव, तो जिंक की हुई ऑक्सीडेशन, ठीक है, so this is the oxidation. और ए जी टू में होता है भी ए जी पॉजिटिव आयन, ठीक है, इससे बना ए जी, तो इसकी हो रही है रिडक्शन, ठीक है। वाटर का तो ओ एच आयन होता ही है, वो एज it is है, उसका कोई खास रोल है नहीं, ओके। तो इसका मतलब हमारा रिडक्शन फिर से हो गया यहाँ पर ए जी पॉजिटिव और हमारा ऑक्सीडेशन हो गई जिंक टू पॉजिटिव। तो हमें सिंपली पहले ई नोट वैल्यू निकालनी है, कैथोड माइनस एनोड कर कर, तो बाद में हमने फार्मूला लगा देना है। कितने इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज हो रहा है, जिंक से जिंक टू पॉजिटिव बना, दो इलेक्ट्रॉन है, तो दो इलेक्ट्रॉन वाला सिंपल सा सेम फार्मूला जैसे कि हमने पिछली प्रॉब्लम में किया है, आप लोगों ने सोल्व आउट कर देना है। क्लियर है अभी, ये तो हो जाएगा ना खुद ब खुद, ठीक है।
अब एक प्रॉब्लम और है जिसकी, जिसका हाफ काम आप लोगों ने करना है, हाफ मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये हमें एक दी गई है यहाँ पर सेल रिएक्शन और ई नोट वैल्यू है इसकी 2.71। हमें ई सेल निकालना है, नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करना, खुद सोल्विंग कर कर आंसर बताना है आप लोगों ने नीचे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अभी अब इतना आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए मैं छोड़ रहा हूँ, बिल्कुल ईजी काम है। अगर आप लोगों ने पिछले 3-4 न्यूमेरिकल्स को सोल्व किया है तो आपको ये ईजी लगेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर उसने बाद में क्या पूछा है कि write the direction of the flow of the electric current when an external opposite potential applied is less than 2.7। अब देखिए अगर हम यहाँ पर नॉर्मल एक बनाकर देखें तो हमारा जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इलेक्ट्रोकेमिकल होता है सेल, वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। तो ये मैं आपको एक रफ सी उसकी स्ट्रक्चर बना रहा हूँ। तो इस साइड पर होता है एनोड और इस साइड पर होता है हमारा कैथोड, ठीक है। ये हम ऐसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सॉरी हम लोग रिप्रेजेंट कर लेते हैं हमारा वोल्ट मीटर या फिर एम मीटर, ठीक है, जो भी होगा यहाँ पर हमने अप्लाई किया। अगर हम इसके आसपास एक एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई कर दें, ठीक है, इसके ऑपोजिट, जो इसके ऑपोजिट एक्ट करे, ठीक है, अगर तो वो हमने अप्लाई की होगी 2.71 तो इसकी है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अगर हमने वो 2.71 से स्मॉल वैल्यू रखी है ऑपोजिट वाली एक्सटर्नल पोटेंशियल, तो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से फ्लो होते रहेंगे, क्योंकि इसने इसको रोकना है फ्लो होने से, इक्वल कर देंगे तो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो अभी उससे स्मॉल वैल्यू है तो, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से फॉरवर्ड फ्लो होंगे। तो हमें ये बताना है direction of the flow of electric current. तो देखिए इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो क्या रहेगा, ठीक है ना, इस केस में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो फ्रॉम, अ, यहाँ पर ऑक्सीडेशन वाला होगा, यहाँ पर magnesium, magnesium to copper. So therefore electric current का ऑपोजिट होता है हमेशा direction. So electric current flows from copper यानी कि कैथोड टू मैग्नीशियम यानी कि एनोड, ठीक है। तो अगर हम लोग इससे ग्रेटर वोल्टेज अप्लाई कर देते हैं तो ऑपोजिट हो जाएगा, then electrochemical cell becomes the electrolytic cell. तो जो एक्सटर्नल जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इसमें एंटर होना शुरू हो जाएँगे, तो हमारा ऑपोजिट काम हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे कि electron flows from the copper to magnesium and electric current flows from the magnesium to copper, फिर ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है। वो आप लोग खुद एक्सप्लेन कर लेना। ये भी चीज़ आपसे पूछी जाती है रीजनिंग क्वेश्चंस में, आ, आ, केस स्टडी वगैरह इस पर बना सकते हैं, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स बन सकती हैं, ठीक है। अभी तो ये था आप लोगों के लिए, अ, जो यहाँ पर नर्न्स्ट इक्वेशन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में। इसकी एक या दो पार्ट और आएँगे जिसमें आप लोगों को जो रिमेनिंग सभी टॉपिक्स हैं Electrochemistry के उस पर बेस्ड सभी न्यूमेरिकल्स मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना। Thanks for watching this video.